के गाइस वेल्कम बैक टो चैनल कोर क्रियेटर तो आज हम बनाएंगे लिपन आट तो उसकी लिपन डिजाइन तो आज हम यह वाला डिजाइन बनाने वाले हैं तो लट्सी कि हम इसको क्यासे ड्रो करेंगे सबसे पहले हमें चाहिए होगा कंपास पैंसल स्केल एंड मेड़ बारा जो मीरर हम यूज करेंगे उसका साइज है पहले हमें ढूनना है सैंटर तो सैंटर ढूनने के लिए परस्ट अपर स्केल से कि अग्याइद करेंगे एंड तीन पे जो कर देंगे देंड दूसरी साइड से मेजर करेंगे ते मिदिया पे ड्रो कर देंगे जो पार्ट क्रोस होगा वह होगा मारा संटर कि अग्याइड का साइज लेंगे तो मिदिया का साइज है कुछ वन पॉइंट फाइफ निए का साइज है थी सेंटिमेटर तो हम लेंगे वन पॉइंट फाइफ तो यह हमने अभी वन पॉइंट पे लिया है और इसको उसका प्राउंड बनाएगे मिरर के लिए तो अभी यह 3 सेंटिमेटर का सपल बन गया है यह वाला पार्ट क्लेम यूज होगा तो इस वाले पार्ट को इसमें मिक्स कर दिया दैन अभी हम लेंगे 7 सेंटिमेटर करां तो उसके लिए सेब्सेल कर लेंगे 7 सेंटिमेटर और रहुंतिमे ऑला है आर के लिए हमारे संटिमेटर का राउंद हो गया में इन अभी हम लेंगे 10-CM यह अभी अपना फोट सरकर बन गया है दे लास्ट इस थर्टें प्याइब अभी यह 13.5 वाला सर्कल द्रा हो गया है दन अभी हम इसके लिग देने अभी हम स्केल की हबसर एक हाफ ड्राव कर देने दोने ग्राफ शेक हो गया है दन अभी इसकी हबसर 15 इंटिगरी के डिस्टेंस में हम मार्क करेंगे इस जिरो टू तैन इस इस सिफ्टी तो यहां पर मार्क कर देंगे तन थर्टी तन फर्टी तन फर्टी 165 तन इंट 2 अभी स्केल की हब से इसको रीक हच स्काम उपल को चौर धैग Our년 बब बुबस अभी यह बहुना पार्ट हमने द्रॉब करिया है दे नेक्स पार्ट इस दे फ्लोवर पार्ट प्लावर मेराने के लिए हम इसको हलका हलका द्रॉब अभी दुशे साइस का द्रॉब करते हैं अभी दुशे साइस का द्रॉब करते हैं अब दूसरा तावर बाद ट्रॉह करें इसकी हमें सेम डारेक्शन में ज्रॉह करें नहीं अब्हुक्त करें तरॉह करें और मादो करें नहीं प्लावर बाद होया है यह थाए, आपर पाट रहे लगीघ, अब नेख, टॉल एकाट यह लेडी, घर निरवाल पाट है औरेगे, लगे में, दो लगेड़ने है। कर दो जा जर लोगाँ चान चाने बार लोगाँ साने में उर आर्पराँ उर जाने हैं झाल झाल